हाथी बर्टे दू यू नमस्कार बहुत द्वागत आपका देख रहे हैं आप बहुत खास कारिक्टरम शुब जनम दिन दिनांक 11 सितंबर दिन कोई भी हो अगर 11 सितंबर को आपका जनम दिन है तो आपको हमारी तरफ से बहुत सारे शुब कामनाए बधाईया बहुत सारा प अगर आप हर प्रकार से सोयम को बहुत ज़्यादा सिद्ध करना चाहते हैं सोयम को बहुत स्ट्रॉंग महसूस करना चाहते हैं सोयम के साथ बहुत अच्छा जश्टिस करना चाहते हैं तो आप समझ लीजेगा कि आप कुछ बहुत बड़ा करने वाले हैं यही से वो बड़ा शुरू होने जा रहा है आप सब के लिए बहुत खास जानकारी लेकर के हाजी रूम है और दो जानकारिया और देते हैं 13-14 को आप हमसे चंडीगर में मिल सकते हैं और 15-16 को जैपुर में मिल सकते हैं इसी महीने सितंबर तो मिलने के लिए अपॉइंटमेंट लिख करके वाटसप करें जो नंबर्स चल रहे हैं आपके सामने स्क्रीन पर इसी पर वाटसप करना है चंडीगर अपॉइंटमेंट जैपुर अपॉइंटमेंट दिनांग 11 सितंबर को पैदा हुए लोगों के लिए सिक्षा के मामले में यह साल बहुत हिस्टोरिकल रहेगा बहुत दिनों से रुका हुआ जो आपका बोज़ा था वो उतर जाएगा जैसे आप किसी क्लास में बहुत बार बार फेल हो रहे थे तो पास हो सकते हैं सिक्षा छेतर में गती आपको मिलेगी एक ठाहराव खत्म होगा पीजी वगरे बदल सकते हैं सितंबर अक्टूबर में नौंबर दिसंबर में बहुत मन लगा कर पढ़ेंगे और जनवरी फरवरी में जो आपने पढ़ लिया मार्च आप टॉप करने जा रहा है बिलकुल उड़ जाएंगे अप्रेल मैं थोड़ा सा रिलाक्स रहेगा जून जुलाई में कहीं नहीं जगहें पर अड्मिशन आद के लिए विचार आपके संपन्न होंगे कोई प्रोफेशनल कोर्स में अड्मिशन ले सकते हैं आप अगस्त सितंबर जबरदस्त रहेगा बिजनस ब कुछ अचानक से आपके लिए समस्या आ सकते हैं सरकारी मशीनरी से भी कुछ उलजे उलजे से रहेंगे प्राइवेट सिक्टर मामला ठीक रहेगा समय नपूल हैं प्राइवेट सिक्टर में आ रहे ही बड़ी स्पाधाएं समस्याएं दूर हो जाएंगे संभवग की आपका प्रभाव बहुत सकरात्मक और बहुत बड़ा हो वह आपके लिए एक बहुत बड़ा प्रभाव ले करके आएगा जितना हो सकेगा आपने आपको बहुत मजबूत करके आप रखिएगा ब्यापारी देश्टिकोर से प्राइवेट सिक्टर में रुके काम आपके बन जाएंगे नई नौगली की संभावनाएं नौंबर दिसंबर में हैं नौगली की तरब से कहीं बाहर भेज़े जा सकते हैं जनवरी फरवरी के बीच में धन की श्तिती बहुत अच्छी रहेगी कहीं जमीन आद्मे निवेश कर सकते हैं मई जून महीना आपके लिए धन दायक रहेगा कुछ कारेश हित्री के अलावा भी कहीं आप निवेश करके पैसा प्राप्त कर सकते हैं जर जमीन से भी आपको धन लाब हो रहा है स्थानांतरन मार्च के मिट में संभव है मार्च के बाद बहुत सालों से ड्यू प्रोमोशन भी हो जाएगा ये निश्चित मान के चलिए और हो जाए तो मिठाई लेकर आ जाईएगा मैं इंतिजार करोगा दामपत्य जीवन में बहार आएगा साधी के बाद बच्चे की संभावनाएं मार्च अप्रेल में बन रही है दामपत्य सुख की अच्छी प्राप्ति दिखाई देती है धन का लाब पेर को होगा जोड़ों को होगा कुछ विशेष निवेश के भी भाइदे मिल सकते हैं के बीच में संभाव है रुकेकार आपके बन जाएंगे पैचप होगा अगर जगड़ा चल रहा था तो अक्टूबर नॉम्बर में प्रयास कर लीजेगा लव लाइफ में इस्थिती बहुत अच्छी नहीं है सितंबर अक्टूबर तो जैसे बिलकुल सेप्रेटी कर देग बहुत सोच समझकर अपने आपको तयार रखिएगा जो आपके लिए हर लिहास से सकरात्मग हो मानसिक रूप से प्रशन रहेंगे लव लाइफ स्मूथ और हल्दी हो जाएगे शादी की चर्चाएं भी आप कर सकते हैं जुलाई अगस्त आते हैं उपाय क्या करना है बताएंगे स्वास्त जाल लेते हैं हल्थ के मामले में माइग्रेन की समस्या कुछ जादा ही बढ़ जाएगी डिप्रेशन में जा सकते हैं अक्टूबर नॉमबर में सावधान रहेगा जनवरी फरवरी कुछ पाउं में चोट आदी की संभावनाएं भी दरसाती हैं यात्रा सावधानी से करें शुगर पर मिसेश कंट्रोल करने की कोशिश करिएगा फिजिकल वर्क जरूरी है आल्वेज माइंड इट काले साबत उड़त की खिचड़ी बनाकर गव माता को खिलाएं और दो बच्चों की सिक्षा में मदद करें आज शादी किये पेर्स के लिए किसी स्वहागन को एक साड़ी उपहार दे दीजेगा बहुत आभार 13-14 चंडीगर 15-16 जैपूर जल्दी से अपॉइन्मेंट ले लिजिए समय बिलकुल फुल होने जा रहा है अपॉइन्मेंट कभी भी बंद हो सकता है बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद बहुत बहुत आभार नमस्कार स्रीकिष्णा शिरा दे